यदि फ्रेंड आप लोग भी बिना किसी फिक्स्ड डिपॉजिट यानी कि बिना किसी fd किए हुए आप Credit Card लेना चाहते हैं किसी भी बैंक का, तो दोस्तों आज के इस एपिसोड में हम आपको कुछ ऐसा ट्रिक बताने वाले हैं जिसके मदद से दोस्तों आपको यहाँ पे आसानी से किसी भी बैंक का आप यहाँ पे Credit Card ले सकते हैं, वो भी अच्छे खासे लिमिट के साथ। तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, किस ट्रिक को आपको फॉलो करना पड़ेगा, वो सारा डिटेल्स आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे, जिसके मदद से मैंने भी यहाँ पे बिना किसी fd के, बिना किसी फिक्स्ड डिपॉजिट के मैंने भी यहाँ पे कार्ड अप्लाई किया था और मुझे यहाँ पे Credit Card मिल चुका है। आज के इस एपिसोड में हम आपको HDFC Bank के बारे में बताएंगे और साथ ही दोस्तों आपका अगर किसी भी बैंक में अकाउंट है तो दोस्तों ये ट्रिक आपका ये वर्क करेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे किसी भी बैंक का आपको कार्ड यहाँ पे मिलने का चांस आपको बन जाता है। तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको अपने वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना है ताकि आप लोगों को यहाँ पे ये ट्रिक के बारे में पता चल सके, ताकि आपको यहाँ पे बिना किसी fd, बिना किसी फिक्स्ड डिपॉजिट किए हुए आपको यहाँ पे कार्ड मिल जाए। तो दोस्तों आपको क्या करना है वो मैं आपको पूरा डिटेल्स समझा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको अपना यहाँ पे कार्ड का डिटेल्स मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि मुझे यहाँ पे कितना का Credit Card मिला है, क्या कुछ करना पड़ा था, ताकि आप लोगों को यहाँ पे आसानी से ये चीज़ आपको समझ में आ पाए, ताकि आप लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर पाइएगा। तो सबसे पहले मैं अपने HDFC Bank के नेट बैंकिंग में चलते हैं, उसके बाद मैं आपको आगे पूरा डिटेल्स बताऊँगा। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, हम अपने यहाँ पे HDFC app में मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना कार्ड का डिटेल्स मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आप लोग यहाँ पे समझ पाए कि मुझे भी यहाँ पे कार्ड मिला है। तो आप इस ट्रिक की मदद से आप लोग भी यहाँ पे ये कार्ड ले सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कार्ड का एक ऑप्शन आ जाता है नेट बैंकिंग में, उसके बाद आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो भी कार्ड यहाँ पे एक्टिव होगा Credit Card, वो आपको यहाँ पे शो हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेरे पास एक Credit Card है, आप यहाँ पे देख सकते हैं Visa platinum money back credit card मेरे पास अभी उपलब्ध है। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे इसका पूरा डिटेल्स भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ताकि आप लोग यहाँ पे पूरी तरह से समझ पाए कि आपको यहाँ पे क्या कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। तो आप लोग दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे लिमिट भी मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को यहाँ पे सही ढंग से जानकारी मिल पाए। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे जो है चालीस हज़ार का ये कार्ड का लिमिट दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुझे इस कार्ड को अप्लाई करने में या फिर मुझे इस कार्ड को रिसीव करने में क्या कुछ करना पड़ा था जो कि मुझे ये कार्ड मिला है। अगर आप इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपको भी ये कार्ड आसानी से मिल जाएगा, वो भी ईजी मेथड के साथ। सबसे पहले दोस्तों मुझे इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए किसी भी तरह की कोई भी fd करना नहीं पड़ा था और मुझे ना ही किसी तरह का कोई भी ब्रांच विजिट करना पड़ा था। मैं यहाँ पे ऑनलाइन ये कार्ड को अप्लाई किया था और मुझे यहाँ पे अप्रूवल मिल गया था। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप कार्ड लेना चाहते हैं किसी भी बैंक का, वो भी बिना किसी fd अगेंस्ट, तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे कोई मेंटेन अकाउंट ओपन करना पड़ेगा।
चाहे मान लीजिए आपका यहाँ पे HDFC में अकाउंट है, चाहे फिर आपका ICICI, चाहे फिर कोटक में, अगर आपका किसी भी बैंक में अगर आपका मेंटेन अकाउंट है, जैसे कि मान लीजिए रेगुलर सेविंग है या फिर आपका किसी भी तरह का कोई भी प्रीमियम आप कस्टमर है उस बैंक का, तो दोस्तों आपको यहाँ पे चार से पाँच मंथ के बाद आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे जो प्री अप्रूव ऑफर आने लगता है। तो फ्रेंड मैं आप लोगों को एक बार फिर से बताना चाहता हूँ, चाहे आपका HDFC में है, चाहे फिर आपका ICICI Bank या फिर किसी भी बैंक में आपका अकाउंट है, तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक मेंटेन अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ बैलेंस को आपको मेंटेन करना पड़ेगा, जैसे कि दस हज़ार, पच्चीस हज़ार या फिर जो भी आप मेंटेन रखना चाहते हैं उस तरह से आपको एक अकाउंट को ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी है आप सही ढंग से आप अपने अकाउंट का यूज़ कीजिएगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया था। तो मेरा यहाँ पे HDFC Bank में मैंने यहाँ पे एक मैक्स अकाउंट ओपन किया था, तो मुझे यहाँ पे पच्चीस हज़ार पे मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप लोग भी कुछ इस तरह से अकाउंट ओपनिंग कराते हैं, जैसे कि ICICI Bank का आप रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं, जिसका आपको यहाँ पे लग रहा है दस हज़ार रुपये का आपको लिमिट आपको यहाँ पे मेंटेन रखना पड़ेगा दोस्तों। तो अगर आप कुछ इस तरह का अगर आप सेविंग अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपको यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी FD आपको नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद आपको चार से पाँच मंथ होने के बाद आपको ऑटोमेटिक बैंक के तरफ से लोन या फिर आपका Credit Card चाहे और भी तरह का जो भी ऑफ़र होता है वो आपको आपके सेविंग अकाउंट पे आपको शो होने लगेगा। तो दोस्तों मुझे भी यहाँ पे कुछ प्री अप्रूव ऑफ़र आया था Credit Card के लिए, जो कि मैंने यहाँ पे अप्लाई किया और मुझे यहाँ पे मिल गया। अगर आप लोग भी दोस्तों यहाँ पे Credit Card लेना चाहते हैं दोस्तों, तो सबसे ये बेहतरीन तरीका है कि आप लोग यहाँ पे बिना किसी FD, बिना किसी फिक्स डिपॉजिट के, बिना किसी ब्रांच विजिट के आप आसानी से यहाँ पे ये ये चीज़ करके आप लोग यहाँ पे ये कार्ड आसानी से ले सकते हैं। इसमें आपको किसी भी तरह का कोई भी ज़्यादा आपको हेल्प या फिर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों मैं मेरे ख्याल से ये ट्रिक काफ़ी अच्छा है, मैंने यहाँ पे ये फॉलो किया और मुझे ये कार्ड मिल गया। और दोस्तों आप लोग भी अगर इस चीज़ को अगर फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे आपको ये, ये जो है कार्ड आपको मिल जाता है। किसी भी बैंक में अगर आप ये कार्ड लेना चाहते हैं तो आसानी से इस चीज़ का फॉलो आप ज़रूर करें। और साथ ही दोस्तों आपका सिविल जो है साढ़े सात सौ के आसपास होना चाहिए, नहीं तो ये हो सकता है कि आपको थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ सके। तो दोस्तों आज के इस एपिसोड में हम आप लोगों को यही बताना चाहते थे कि आप किस तरह से यहाँ पे किसी भी बैंक का Credit Card आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही आपको यहाँ पे अप्रूवल मिलने का चांस हंड्रेड परसेंट होता है। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही नई एपिसोड के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।